प्रतियोगीताओं का समापन कोलारस मनीपुरा गाओ में तेन दिफसी खेल प्रतियोगीताओं का समापन हुआ चात्र चात्राओं को शेल्डवा टीशेट वित्रिट की गई इस दोरान मुख्य अतिती विधायक बिरेंद्र कुरगुवंशी, मंगल सिंग कुश्वा, रामची लाल धाकर, प्रचार केसी जाट, राज़ेश विजवर्गिये, एसके अटारिया, बिरेंद्र लोधी, ब्रजेश कुश्वा, कल्यान, राचाबत राजु कुश्वा, रव करते हैं, कि हमसे अगर कोई भूल जीवन में हुई है, इस उमर में आके, तो आप से ये भूलना हो, और ये शिक्षा देने का काम, ये मारदर्शन देने का काम, हम बड़ी उमर के लोगों को करना चाहिए, बात हैं बहुत हैं कहने को, आप सब ने, मुझे अभी अभी महीन के लिए आपके साथ ने आए हो, आपकी हर योजना, भारत सरकार और प्रदेश सरकार की योजना, कॉलर रस्विधान सवा के घर-गर में आए, एक हैं नसरूला गंश की नगर पंचायत कॉन्फरेंस हॉल में 26 जनवरी की तैयारियों को लेकर बैठक होई, जिसमें अनुव जनवरी की तैयारियों को लेकर चर्चा हुई, साथ ही बच्चों की सुरक्षा व्यवस्ता साइद आने व्यवस्ताओं को लेकर चर्चा हुई हैं, चर्चु हिसके उद्धर्वना की कि तताओं़ लाइज का रश्रान, रश्रान के वादी सालाफिया sepertiन, जिलीचेंगे हैं जो परेठवने के तताओं़ ले मते हैं बचने का लाइज सासरे के अधा झाचत, तकने निन रखे जाएगा पर फिर मार्च थ मार्ट क्याद अरेत। पर अर्च षिर्चर यह मार्टर मार्च नहीं है इसके पद नुट आफ़ा है, इसे करें इसके लीकित तरह । इचने बार नुट सु पलूए थे, बैंट कर सो कुई हैं। सियोर जिला के नसुरुला गंच में आनन उसब का शुभारम हुआ शास्किय उतकरष्ट विध्याले में आउजित इस उसब में खेल पृतियोगिता आउजित की गई जिसमें विध्यार्थियों ने बढ़ चड़ कर हिसा लिया कारिकरम की शुरुवात नगर अध्यक्ष अनीता राजीश लखेरा ने की इस अफसर पर उन्होंने कहा कि विध्यार्थियों खेलों में बढ़ चड़ कर भाग ले रहे हैं और नसुरुला गंच का नाम प्रोशन कर रहे हैं साथ ही उन्होंने बच्चों के अभी भावकों से निवीदन किया कि में बच्चों को खेलों के प्रति उससाहित करें लोकसबा चुनाओं में प्रतियाशियों के चैन के लिए परियवेक्षिक संजे का पूर खंडवा पहुँचे इस दोरान गांधी भवन में आजवित बैठक में हंगामा हो गया बैठक में बुरहानपूर से निर्दली विधायक सुरेंद्र सिंग ठाकुर के समर्थकों ने अरुन यादव के खिलाब जम कर नारिबाजी की और विधान सबाचुनाओ में अरुन यादव पर अंदेखी का अरुक लगाया वहीं विधायक ठाकुर ने कहा कि लोग सबाचुनाओ में टिकेट नहीं दिया गया तो समर्थन वापस ले लिया जाएगा दमोजुले के हटा में समर्थन मूले पर उड़त खरीदी में एफसी आई कंपनी के कर्मुच्वारियों की मनमानी से किसान परिशान है शुक्रवार को लुहारी समीथी के सर्वेरों ने ना आने से किसानों की खरीदी नहीं हो पाई जिससे गुशाएक किसानों ने क्रिशी मंडी के सामने बटियगर रोड पर चका जाम कर दिया और नारे बाजी की उधर घटना की सूचना मिलने पर पहुँचे स्टी ओपी कमल जीन और तहसीलदार चोती ठाकूर ने किसानों को शांत कराया और खरीदी शुरू करने के निर्देश दिये कुल मिला के किसानों को परिशान किया जा रहा है हमारे चित का किसान 6-6 महीने से करज लेके अपना माल इस उम्मीद से रखे है कि अच्छे दामों पर हमारा माल बिकेगा लेकिन जो प्रसासन को 15 साल से बीजेपी की आदत पढ़ गई है वो प्रसासन पूरा योजनाओं को फेल करने में लगा हुआ है आज किसानों को भूके मरने की नौबात आ गई है हमारे किसान वाई ठंड में रात रात भर यहां सूरह है जब आज इस पे से आज हम लोगों ने चकाजाम किया था आपको ही क्यों आब सकता पढ़ गया अमगर लेकर सबसे पहले हम जंता के प् अठे हुए हैं यह किसानों तक पहुचने नहीं दे रहे हैं दूसरी चीज मिनिमंग सपोर्टिंग प्राइस द्वारा की जा रही है केंदर की योजना है केंदर के अधिकारी कर्मचारी मत्रप्रदेश गवर्मेंट को बदनाम करने के लिए मान ली जिए परेसान करने के यह उनकी नियत साफ नहीं है इस योजना को फेल कर रहे हैं जिससे किसान कांग्रेस के प्रती नक्रात्मक सोच आपकी समझायत पर किसान उन्हें यह आंदूलन्था खत्म किया है क्या आस्वासन मिला है आपको प्रसासन के अधिकारी कर्मचारी आए दो दिन से सर्वेयर नहीं था जब यहां पर सर्वेयर तुरंत आया जब उन्हें बादा किया कि कल जो जिनका माल पास करने के बाद फेल किया गया था उन्हें पास किया जाएगा ववस्तित तोर पर खरीदी होगी और उपर हमारा जो मुख मुद्दा था कि देट बढ़ाई जाए उपर इस मा प्राम जिले के सिंग्राम पूर गाओं में जवेरा पुलिस ने चापा मार कारवाही की जहां से टीम ने धाबा के पीछे खेट से 19,000 रुपे की शराब बरामत की पुलिस के मुताबिक धाबा संचालक संदीप यादव अवैत तरीके से शराब बीचा करता था जिसने पुलिस ने चापा मार कारवाही की गई इस दोरान 19,000 रुपे की शराब जब्त की गई मद्धिप्रदेश सहायक सर्वेक्षन संग के बैनर तले हजारों की संख्या में अपनी नियमिती करण की मांग को लेकर वितमंत्री तरुन भनोट के बंगले पहुचे जहां उन्होंने अपनी नियमिती करण की सर्वेक्षन सहायक अपनी 2014 में आयुचित परिक्षा और ट्रेनिंग के बाद भी अपनी नियमिती करण के इंतजार में हैं पिसली सरकार से लगतार चर्चा के बाद भी कोई ठोस आश्वासन नहीं मिलने पर नारा सहायक सर्वेक्षन बड़ी संख्या में वितमंत्री वहीं सर्वेक्षन कर्मियों का कहना है कि मंत्री जी ने हमारी बात को गंबीरता से सुना है और जल्द ही अधिकारियों से बात करनी की बात कही है दिश्टिया तो उनकी मांगे बड़ी जायज है अगर सरकार ये करे कि अपने ही प्रदेश के नौजवानों का विश्वास अर्ज़त ना कर पाए परिक्षा बुलाए उनसे फीज ले उनको नियुक्ति दे और उसके बाद उसका सम्मान न रखे तो इससे दुरभागे हो नहीं सकती है और हमने वचन पत्र में कॉंग्रेस पार्टी के स्प्रेश रूप से चुनाओ के पहले कहा था कि ऐसे सारे मामलों पर हम उचित कारवाई करेंगे और जिनके साथ धोका हुआ है उनका विश्वास सरकार के प्रती पुना बहालो सबसे महत्मूर्ण तो इन विश्वास हटेगा तो यह अच्छी बात नहीं है सम्मद्द अधिकारियों से मैं पहले भी कह चुका हूं और वो रिपोर्ट तयार कर रहे हम जल्द बाजी में कोई निड़ने नहीं करना चाहते हैं हम रिपोर्ट तयार करने के बाद में जो प्रतिनीदी मंडल मुझ से आज मिला है इनके सयोगियों को साथ में बिठाकर अधिकारियों को साथ में बिठाकर चर्चा करेंगे और इसका कोई ऐसा रास्ता निकालेंगे कि इनका नुक्सान भी ना हो सरकार का भी किसी प्रकार का नुक्सान ना हो और हमारे देश के प्रजातांत्रेक विवस्ता इसके निक्ती के पर slip में अपने में दिया ता नौर्स कंचे और अब यहां है तो अजालो हमारी स़कार आंना कि आ ऐसकार। 28 दिन तारीक को हमें पूर्ण विश्वा से हमारी भांग पूरी होगी 28 तारीक को हमारा नियुक्ति प्रतान होगी भारत में बड़ते लेंगी का अपराधों पर रोकधाम के लिए वर्ल्ड विजन इंडिया 20 जनवरी से 28 जनवरी तक लेंगी क्शोषण से मुक्त करने का आउशन करनी चाह रही है जिसमें मुक्ति अधिती के रूप में राजजपाल आनंदी बेन पटेल मौचूत रहेंगी इस कारिक्रम के बारे में संस्था प्रमुक का कहना है कि बड़ते लेंगी की शोषण से मुक्ति के लिए बच्चों में जाग रूपता दी जाएगी ताकि अपराध पर रोकधाम लग सके मेरा नाम देखा है और मैं हिफाज़त करके एक संस्था से हूँ और हम सब एक नेटवर्क के मादियम से जिसके वर्ल विशन ने ये प्लैटफॉर्म दिया है कि सारी संस्था हैं आए और अपनी बात कहें यहाँ पर और जॉइंटली हम लोग जो हैं बाल योन सोशन के खिलाफ एक मुहीम छेडा है हम लोगोंने और ये 20 तारीक से लेकर 28 तारीक तक का ये मुहीम हम लोगोंने इस तरीके से एक प्लान करके छेडा है जहां हम लोग 20 तारीक को मेराथन के द्वारा जन जागरुपता अभिहान चलाएंगे और अलग-अलग गली और अलग-अलग शेरों के अलग-अलग हिस्सों में जाके स्टेडियम से टीटी नगर स्टेडियम से लेकर एक 3-4 किलो मीटर के दाएरे में और लोगों के बीच में जन जागरुपता के माधियम से ये बताएंगे कि वाल यौन सोशन की क्या इस्तिती है और कैसे इन से बचा जा सकता है बच्चों की बातों को भी सुनना जरूरी है कि इस तरीके से माबाप जाग रूग होकर एक बचाओ के इस तरफे कारी कर सकते हैं क्योंकि इसका आपके तब ही सक्त कानून बना लें जब तक आप 16 साल के अकड़ों के अगर हम बात करें, तो 1,53,000 बच्चे हैं, जो पूरे इंडिया लेवल पे हैं, जिसमें मद्यप्रदेश तो हमेशा प्रथम पायदान पे रहा है, अगर हम कोर्ट के अकड़ों पे थोड़ा नजर डालें, तो मद्यप्रदेश के अंदर जितने डिस्ट्रिक कोर्ट है, उसमें 943 पेंडिंग ऑफ केसे जो है, चाइल सेक्शूल अब्यूस के जो पॉक्सो एक्ट के अंदर गयता है, वो पेंडिंग है, यानि 943 वो सिर्फ भ जहाँ नियाय में भी देरी हो रही है, बच्चे के विक्टिम कमपनसेशन स्कीम की अगर हम बात करते हैं, तो विक्टिम कमपनसेशन स्कीम अगर इन 8500 आकड़ों में देखें, तो शायद विक्टिम कमपनसेशन स्कीम और पिछड़ी होई है, तो आकड़े और ये सारी ची बढ़वा पुलिस ने बस्रौंग घाट से फाना प्रभारी योगिंदर सिंग तोमर ने बताया कि खरगून के पुलिस अधिक्षक और बढ़वा SGOP मान सिंग ठाकू के निर्देश पर कारवाही की गई है उन्होंने बताया कि टावर बढ़ी के सतीश को बजरंग घाट से 160 लीटर शराब के साथ पकड़ा है वही एक अन्य मामली में पुलिस ने दो बियर की पेटी भी पकड़ी है जिसमें सुराना नगर से हरजी सिंग को भी हिरासत में लिया गया है बढ़वा उप जेल में कैदियों को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये सजा सुनाई चाहेगी जेलर शाम वर्भा ने बताया कि वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये बंधियों को बाहर ले जाने के जरुवत नहीं पड़ेगी साथ ही उनके भागने की संभावना भी कम हो जाएगी वहीं कैदियों की जेल के अंदर वीडियो कांफरेंसी के जरिये ही पेशी की जाती है आपको बता दें कि सुभास चंतर बोस की जन्ती पर 23 जन्वरी को जबलपुर्ट जेल से हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस एस के सेट एकोर्ट की विधिवत शुरुवात करेंगे जिससे कैदियों को पेशी पर नहीं ले जाना पड़ेगा हमने वीडियो कांफरेंसींग स्थार्ट हुई है पर फ़लाल इतना ही देश और दुनिया की दमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने ठीए सेवराई न्यूस के साथ नमस्कार करेंगे